क्लास आठ सब्जेक्ट Sanskrit लेसन सात श्री राम। पुराकाले सूर्यवंशे महाराजः दशरथः प्रतापी राजा अभवत्। सः अयोध्यायां राज्यं करोति स्म। तस्य तिस्रः राज्ञयः आसन्। दशरथः अतीव उदारः प्रजावत्सलः आसीत्। प्रजाः तस्मिन् अनुरक्ताः आसन्। सर्वाः प्रजाः सुखेन वसन्ति स्म। सर्वे जनाः परस्परं प्रेम्णा व्यवहरन्ति स्म। दशरथः चत्वारः पुत्राः अभवन्। तेषु श्रीरामः ज्येष्ठः आसीत्। अन्ये त्रयः भ्रातरः लक्ष्मणः, भरतः, शत्रुघ्नः च आसन्। ते स्नेहेन क्रीडन्ति, वार्तालापं कुर्वन्ति स्म। श्रीरामस्य विवाहः सीतया सह अभवत्। सीता जनकस्य आत्मजा आसीत्। श्रीरामः पितुराज्ञया वनम् आगच्छत्। तस्य भ्राता। इसका हिंदी कुछ इस प्रकार है। प्राचीन काल में सूर्य वंश में महाराज दशरथ एक पराक्रमी राजा हुए। उन्होंने अयोध्या में शासन किया। उनकी तीन रानियां थीं। दशरथ अपनी प्रजा के प्रति बहुत उदार और स्नेही थे। लोग उनसे जुड़े हुए थे। सभी लोग सुख से रहने लगे। सभी एक दूसरे के साथ प्रेमपूर्वक व्यवहार करते थे। दशरथ के चार पुत्र थे। श्री राम उनमें सबसे बड़े थे। अन्य तीन भाई लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न थे। वे स्नेह से खेलते और बातें करते थे। श्री राम का विवाह सीता से हुआ था। सीता जनक की पुत्री थीं। पिता की आज्ञा से श्री राम वन आए। उनका भाई लक्ष्मणः पत्नी सीता तेन सह अगच्छताम्। वने लंकाधिपतिः राक्षसराजः रावणः सीतामहरत्। श्रीराम रावणयोर्युद्धम् अभवत्। युद्धे रावणस्य पुत्रं मेघनादं हतः। रावणस्य समग्रमेव कुलं तस्मिन् युद्धे प्रणष्टः। अन्ते रावणपि व्यापादितः। रावणस्य अत्याचारः जनाः पीडिता आसन्। अतः रावणस्य वधं श्रुत्वा ते सर्वे जनाः परमं हर्षम् आगच्छ। रावणस्य मृत्योः पश्चात् सीता तस्य कारागारात् मुक्ता अभवत्। श्रीरामः निजपत्न्या भ्रात्राश्च सह अयोध्याम् अगच्छत्। श्रीरामः अयोध्यायां राजा अभवत्। सर्वाः प्रजाः तस्य राज्ये सन्तुष्टाः आसन्। श्रीरामः लोकप्रियः राजा आसीत्। इसका हिंदी अनुवाद कुछ इस प्रकार है। लक्ष्मण की पत्नी सीता उनके साथ गईं। वन में लंकापति राक्षस राज रावण ने सीता का हरण कर लिया। श्री राम और रावण के बीच युद्ध हुआ। युद्ध में रावण का पुत्र मेघनाद मारा गया। उस युद्ध में रावण का पूरा वंश नष्ट हो गया। अंत में रावण को भी पीड़ा हुई। रावण के अत्याचार से लोग त्रस्त थे। अतः रावण की बातें सुनकर वे सभी लोग अत्यंत प्रसन्न हो गए। रावण की मृत्यु के बाद सीता को उसकी जेल से रिहा कर दिया गया। श्री राम अपनी पत्नी और भाइयों के साथ अयोध्या गए। श्री राम अयोध्या में राजा बने। उसके राज्य से सभी प्रजा संतुष्ट थी। श्री राम एक लोकप्रिय राजा थे।